C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। Adhyay-7, Tribhujon ki Sarwangsamta, पृष्ठ एक सौ तिरपन। SAS Khel. अप्पू, अब मैं Tribhujon की प्रतिलिपि बनाने वाले खेल के नियमों में परिवर्तन करता हूँ। टिप्पू, ठीक है, करिए। अप्पू, आप पहले से जान चुके हैं कि Tribhuj की केवल एक भुजा की लंबाई का दिया जाना ही पर्याप्त नहीं होता है। टिप्पू, हाँ। अप्पू, उस स्थिति में मैं कहता हूँ कि Tribhuj ए बी सी में एक भुजा पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर और एक कोण पैंसठ डिग्री का है। पृष्ठ एक सौ चौवन। टिप्पू, यह फिर Tribhuj बनाने के लिए पर्याप्त नहीं है। मैं ऐसे बहुत सारे Tribhujon को बना सकता हूँ जो आपकी सूचना को संतुष्ट करते हों, परंतु वे Tribhuj ए बी सी की प्रतिलिपि न हों। उदाहरण के लिए मैंने कुछ Tribhujon को यहाँ पर दिया है। आकृति सात दशमलव एक आठ। आकृति सात दशमलव एक आठ। यहाँ तीन Tribhuj दिए गए हैं जिसमें प्रत्येक Tribhuj की एक भुजा का माप पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। पहले Tribhuj के कोण हैं पच्चीस डिग्री, नब्बे डिग्री और पैंसठ डिग्री। दूसरे Tribhuj के कोण हैं पचास डिग्री, पैंसठ डिग्री और पैंसठ डिग्री। तीसरे Tribhuj के कोण हैं बीस डिग्री, पैंसठ डिग्री और पिचानवे डिग्री। अप्पू, अतः हम क्या करें? टिप्पू, हमें और सूचना की आवश्यकता है। अप्पू, तब मैं अपने पहले वाले कथन में परिवर्तन करता हूँ। Tribhuj ए बी सी में दो भुजाओं की लंबाई पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर और तीन दशमलव चार सेंटीमीटर है तथा इन भुजाओं के अंतर्गत पैंसठ डिग्री का कोण है। टिप्पू, यह सूचना मेरी सहायता करेगी। मैं कोशिश करता हूँ। मैं पहले पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर लंबाई वाला Rekhakhand बी सी खींचता हूँ। आकृति सात दशमलव एक नौ एक। अब मैं सी पर पैंसठ डिग्री का कोण बनाता हूँ। आकृति सात दशमलव एक नौ दो।
आकृति सात दशमलव एक नौ। एक, यह एक Rekhakhand BC बराबर पाँच दशमलव पाँच सेंटीमीटर दिया गया है। दो, बिंदु C से पैंसठ डिग्री का कोण बनाया गया है। तीन, AC बराबर तीन दशमलव चार सेंटीमीटर दिया गया है। हाँ, मुझे बिंदु A प्राप्त हो गया। यह C से खींची गई इस कोणीय भुजा की दिशा में C से तीन दशमलव चार सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित होना चाहिए। C को केंद्र लेकर मैं तीन दशमलव चार सेंटीमीटर की एक चाप खींचता हूं। यह कोण की भुजा को A पर काटता है। अब मैं AB को मिलाता हूं और Tribhuj ABC को प्राप्त करता हूं। आकृति सात दशमलव एक नौ दो। अप्पू, आपने यहाँ भुजा कोण भुजा का उपयोग किया है, जहाँ कोण भुजाओं के बीच में स्थित है। टिप्पू, हाँ, हम इस प्रतिबंध को क्या नाम देंगे? अप्पू, यह SAS प्रतिबंध है। क्या आप समझ गए हैं? टिप्पू, हाँ, अवश्य। पृष्ठ एक सौ पचपन। SAS Sarwangsamta प्रतिबंध। यदि एक सुमेलन के अंतर्गत एक Tribhuj की दो भुजाएँ और उनके अंतर्गत कोण दूसरे Tribhuj की संगत दो भुजाओं और उनके अंतर्गत कोण के बराबर हों तो ये Tribhuj सर्वांग सम होते हैं। उदाहरण चार। दो त्रिभुजों के कुछ भागों की निम्न माप दी गई है। SAS Sarwangsamta प्रतिबंध का उपयोग करके जांच कीजिए कि दोनों Tribhuj सर्वांग सम हैं अथवा नहीं। यदि Tribhuj सर्वांग सम हैं तो उन्हें सांकेतिक रूप में लिखिए। Tribhuj ABC, Tribhuj DEF। A AB बराबर सात सेंटीमीटर, BC बराबर पाँच सेंटीमीटर, कोण बी बराबर पचास डिग्री, DE बराबर पाँच सेंटीमीटर, EF बराबर सात सेंटीमीटर, कोण ई बराबर पचास डिग्री। बी AB बराबर चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर, AC बराबर चार सेंटीमीटर, कोण ए बराबर साठ डिग्री, DE बराबर चार सेंटीमीटर, FD बराबर चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर, कोण डी बराबर पचपन डिग्री। सी BC बराबर छः सेंटीमीटर, AC बराबर चार सेंटीमीटर, कोण बी बराबर पैंतीस डिग्री, DF बराबर चार सेंटीमीटर, EF बराबर छः सेंटीमीटर, कोण ई बराबर पैंतीस डिग्री।
यह हमेशा बहुत उपयोगी होगा कि पहले एक खाका यानी कच्ची आकृति को बनाकर उनकी मापों को अंकित कर दिया जाए और उसके बाद प्रश्न को देखा जाए। हल। ए, यहाँ ए बी बराबर ई एफ बराबर सात सेंटीमीटर, बी सी बराबर डी ई बराबर पाँच सेंटीमीटर और अंतर्गत कोण बी बराबर अंतर्गत कोण ई बराबर पचास डिग्री। आकृति सात दशमलव दो शून्य। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj ए बी सी और Tribhuj डी ई एफ। Tribhuj ए बी सी का माप है ए बी बराबर सात सेंटीमीटर, बी सी बराबर पाँच सेंटीमीटर और कोण बी बराबर पचास डिग्री। Tribhuj डी ई एफ का माप है डी ई बराबर पाँच सेंटीमीटर, ई एफ बराबर सात सेंटीमीटर और कोण ई बराबर पचास डिग्री। इस प्रकार ए का सुमेलन है एफ से, बी का सुमेलन है ई और सी का सुमेलन है डी। अतः Tribhuj ए बी सी Tribhuj एफ ई डी के सर्वांग सम है, एस ए एस Sarwangsamta प्रतिबंध के अंतर्गत। आकृति सात दशमलव दो शून्य। बी, यहाँ ए बी बराबर एफ डी और ए सी बराबर डी ई है, आकृति सात दशमलव दो एक। परंतु अंतर्गत कोण ए अंतर्गत कोण डी के बराबर नहीं है। अतः हम नहीं कह सकते हैं कि Tribhuj सर्वांग सम हैं। आकृति सात दशमलव दो एक। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj ए बी सी और Tribhuj डी ई एफ। Tribhuj ए बी सी का माप है ए बी बराबर चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर, ए सी बराबर चार सेंटीमीटर और कोण ए बराबर साठ डिग्री। Tribhuj डी ई एफ का माप है डी ई बराबर चार सेंटीमीटर, डी एफ बराबर चार दशमलव पाँच सेंटीमीटर, ई एफ बराबर चार सेंटीमीटर और कोण डी बराबर पचपन डिग्री। सी, यहाँ बी सी बराबर ई एफ, ए सी बराबर डी एफ और कोण बी बराबर कोण ई है, परंतु कोण बी भुजाओं ए सी और बी सी का अंतर्गत कोण नहीं है। इसी प्रकार कोण ई भुजाओं ई एफ और डी एफ का अंतर्गत कोण नहीं है। अतः यहाँ पर एस ए एस Sarwangsamta प्रतिबंध का उपयोग नहीं कर सकते हैं और हम यह निष्कर्ष नहीं निकाल सकते हैं कि दोनों Tribhuj सर्वांग सम हैं अथवा नहीं।
आकृति सात दशमलव दो दो। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj ABC और Tribhuj DEF। Tribhuj ABC का माप है BC बराबर 6 सेंटीमीटर, AC बराबर 4 सेंटीमीटर और कोण B बराबर 35 डिग्री। Tribhuj DEF का माप है EF बराबर 6 सेंटीमीटर, DF बराबर 4 सेंटीमीटर और कोण E बराबर 35 डिग्री। पृष्ठ एक सौ छप्पन। उदाहरण पाँच। आकृति सात दशमलव दो तीन में AB बराबर AC है और AD कोण BAC का समद्विभाजक है। एक, Tribhuj ADB और ADC में बराबर भागों के तीन युग्म बताइए। दो, क्या Tribhuj ADB Tribhuj ADC का सर्वांग सम है? कारण दीजिए। तीन, क्या कोण B कोण C के बराबर है? कारण दीजिए। आकृति सात दशमलव दो तीन। यहाँ एक Tribhuj ABC दिया गया है, जो कि Tribhuj ABD और Tribhuj ACD को मिलाकर बनाया गया है। AB बराबर AC दिया गया है। हल। एक, बराबर भागों के तीन युग्म निम्न हैं। AB बराबर AC दिया गया है। कोण BAD बराबर कोण CAD, AD कोण BAC को समद्विभाजित करता है और AD बराबर AD उभयनिष्ठ। दो, हाँ, Tribhuj ADB Tribhuj ADC का सर्वांग सम है। SAS Sarwangsamta प्रतिबंध के अंतर्गत। तीन, कोण B बराबर कोण C है, सर्वांग सम त्रिभुजों के संगत भाग। इन्हें कीजिए। एक, Tribhuj DEF की भुजाओं Rekhakhand DE और EF का अंतर्गत कोण कौन सा है? दो, SAS Sarwangsamta प्रतिबंध का उपयोग करके आप Tribhuj PQR और Tribhuj FED को सर्वांग सम स्थापित करना चाहते हैं। यह दिया गया है कि PQ बराबर FE और RP बराबर DF है। सर्वांग समता को स्थापित करने के लिए अन्य किस तथ्य या सूचना की आवश्यकता होगी? तीन, आकृति सात दशमलव दो चार में त्रिभुजों के युग्मों में कुछ भागों की माप अंकित की गई है। SAS Sarwangsamta प्रतिबंध का उपयोग करके इनमें वे युग्म छांटिए जो सर्वांग सम हैं। सर्वांग सम त्रिभुजों की स्थिति में उन्हें सांकेतिक रूप में भी लिखिए।
आकृति सात दशमलव दो चार एक। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj ABC और Tribhuj DEF। Tribhuj ABC का माप है AB बराबर दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर, AC बराबर दो दशमलव आठ सेंटीमीटर और कोण A बराबर अस्सी डिग्री। Tribhuj DEF का माप है DE बराबर दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर, DF बराबर दो दशमलव आठ सेंटीमीटर और कोण D बराबर सत्तर डिग्री। दो। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj ABC और Tribhuj PQR। Tribhuj ABC का माप है BC बराबर तीन सेंटीमीटर, AC बराबर दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर और कोण C बराबर पैंतीस डिग्री। Tribhuj PQR का माप है PR बराबर दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर, PQ बराबर तीन सेंटीमीटर और कोण P बराबर पैंतीस डिग्री। तीन। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj DEF और Tribhuj PQR। Tribhuj DEF का माप है EF बराबर तीन सेंटीमीटर, DF बराबर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर और कोण F बराबर चालीस डिग्री। Tribhuj PQR का माप है PQ बराबर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर, QR बराबर तीन सेंटीमीटर और कोण Q बराबर चालीस डिग्री। चार। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj PQR और Tribhuj PRS। Tribhuj PQR का माप है PQ बराबर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर और कोण P बराबर तीस डिग्री। Tribhuj PRS का माप है SR बराबर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर और कोण R बराबर तीस डिग्री। चार। आकृति सात दशमलव दो पाँच में Rekhakhand AB और CD एक दूसरे को O पर समद्विभाजित करते हैं। एक। दोनों त्रिभुजों AOC और BOD में बराबर भागों के तीन युग्मों को बताइए। आकृति सात दशमलव दो पाँच। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj AOC और Tribhuj BOD, जिसमें OC बराबर OD और OA बराबर OB है। पृष्ठ एक सौ सत्तावन। दो। निम्न कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं? ए. Tribhuj AOC Tribhuj DOB का सर्वांग सम है। बी. Tribhuj AOC Tribhuj BOD का सर्वांग सम है। ASA Khel. क्या आप अप्पू के Tribhuj को बना सकते हैं यदि आप जानते हैं एक, इसके केवल एक कोण को, दो, इसके केवल दो कोणों को, तीन, दो कोणों और कोई एक भुजा को, चार, दो कोण और उनके बीच की भुजा को।
उपरोक्त प्रश्नों के हल निकालने के प्रयास हमें निम्न प्रतिबंध से अवगत कराते हैं। ASA Sarwangsamta प्रतिबंध। यदि एक सुमेलन में एक Tribhuj के दो कोण और उनके अंतर्गत भुजा किसी दूसरे Tribhuj के दो संगत कोणों और अंतर्गत भुजा के बराबर हो तो वे Tribhuj सर्वांग सम होते हैं। उदाहरण छह। ASA Sarwangsamta प्रतिबंध का उपयोग करके Tribhuj ABC Tribhuj QRP का सर्वांग सम स्थापित करना है, यदि यह दिया गया है कि BC बराबर RP है। इस Sarwangsamta को स्थापित करने के लिए अन्य किन तथ्यों की आवश्यकता है? हल। ASA Sarwangsamta प्रतिबंध के लिए हमें दो दिए कोणों के साथ अंतर्गत भुजाओं BC और RP की आवश्यकता है। अतः अन्य आवश्यक तथ्य निम्न हैं। कोण B बराबर कोण R और कोण C बराबर कोण P। उदाहरण सात। आकृति सात दशमलव दो छह में क्या आप ASA Sarwangsamta प्रतिबंध का उपयोग करके यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि Tribhuj AOC Tribhuj BOD के सर्वांग सम है? आकृति सात दशमलव दो छह। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj AOC और Tribhuj BOD। Tribhuj AOC का माप है AC बराबर तीन, कोण C बराबर सत्तर डिग्री और कोण O बराबर तीस डिग्री। Tribhuj BOD का माप है BD बराबर तीन और कोण D बराबर सत्तर डिग्री। हल। दो त्रिभुजों AOC और BOD में कोण C बराबर कोण D है, प्रत्येक सत्तर डिग्री, और कोण AOC बराबर कोण BOD बराबर तीस डिग्री है, शीर्षाभिमुख कोण। अतः कोण A बराबर 180 डिग्री घटा कोष्ठकों में 70 डिग्री जमा 30 डिग्री बराबर 80 डिग्री। Tribhuj के कोणों का योग गुणधर्म का प्रयोग। इसी प्रकार कोण B बराबर 180 डिग्री घटा कोष्ठकों में 70 डिग्री जमा 30 डिग्री बराबर 80 डिग्री। अतः हमारे पास कोण A बराबर कोण B, AC बराबर BD और कोण C बराबर कोण D है। अब कोण A और कोण C के अंतर्गत भुजा AC तथा कोण B और कोण D के अंतर्गत भुजा BD है। अतः ASA Sarwangsamta प्रतिबंध से Tribhuj AOC Tribhuj BOD का सर्वांग सम है।
टिप्पणी, यदि एक Tribhuj के दो कोण दिए हुए हों तो आप Tribhuj के तीसरे कोण को हमेशा ज्ञात कर सकते हैं। अतः जब एक Tribhuj के दो कोण और एक भुजा किसी दूसरे Tribhuj के दो संगत कोणों और एक भुजा के बराबर हो, तब आप इसे दो कोणों और अंतर्गत भुजा वाली Sarwangsamta में रूपांतरित कर सकते हैं और तब Sarwangsamta प्रतिबंध का उपयोग कर सकते हैं। पृष्ठ एक सौ अट्ठावन। इन्हें कीजिए। एक, Tribhuj एम एन पी में कोणों एम तथा एन के अंतर्गत भुजा क्या है? दो, ASA Sarwangsamta प्रतिबंध का उपयोग करके आप Tribhuj DEF और Tribhuj MNP की Sarwangsamta स्थापित करना चाहते हैं। आपको दिया गया है कि कोण D बराबर कोण M और कोण F बराबर कोण P है। इस Sarwangsamta को स्थापित करने के लिए और कौन से तथ्य की आवश्यकता है? खाका आकृति बनाकर कोशिश कीजिए। तीन, आकृति सात दशमलव दो सात में त्रिभुजों के कुछ भागों की माप अंकित की गई है। ASA Sarwangsamta प्रतिबंध का उपयोग करके बताइए कौन से त्रिभुजों के युग्म सर्वांग सम हैं। Sarwangsamta की स्थिति में उत्तर को सांकेतिक रूप में लिखिए। यहाँ त्रिभुजों के चार अलग-अलग युग्म दिए गए हैं। आकृति सात दशमलव दो सात। एक, यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj ABC और Tribhuj DEF। Tribhuj ABC का माप है AB बराबर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर, कोण ए बराबर चालीस डिग्री और कोण बी बराबर साठ डिग्री। Tribhuj DEF का माप है EF बराबर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर, कोण ई बराबर साठ डिग्री और कोण एफ बराबर चालीस डिग्री। दो, यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj PQR और Tribhuj DEF। Tribhuj PQR का माप है PR बराबर तीन दशमलव तीन सेंटीमीटर, कोण Q बराबर नब्बे डिग्री और कोण आर बराबर पचास डिग्री। Tribhuj DEF का माप है EF बराबर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर, कोण D बराबर नब्बे डिग्री और कोण E बराबर पचास डिग्री। तीन, यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj PQR और Tribhuj LMN। Tribhuj PQR का माप है QR बराबर छह सेंटीमीटर, कोण आर बराबर साठ डिग्री और कोण Q बराबर तीस डिग्री। Tribhuj LMN का माप है LN बराबर छह सेंटीमीटर, कोण L बराबर साठ डिग्री और कोण N बराबर तीस डिग्री। चार, यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj DAB और Tribhuj CBA।
कोण DAC बराबर 45 डिग्री, कोण CAB बराबर 30 डिग्री, कोण CBD बराबर 45 डिग्री और कोण DBA बराबर 30 डिग्री है। चार, दो त्रिभुजों के कुछ भागों की निम्न माप दी गई है। ASA Sarwangsamta प्रतिबंध का उपयोग करके जांचिए कि क्या ये दो Tribhuj सर्वांग सम हैं या नहीं। सर्वांग समता की स्थिति में उत्तर को सांकेतिक रूप में भी लिखिए। Tribhuj DEF, Tribhuj PQR। एक, कोण D बराबर 60 डिग्री, कोण F बराबर 80 डिग्री, DF बराबर 5 सेंटीमीटर। कोण Q बराबर 60 डिग्री, कोण R बराबर 80 डिग्री, QR बराबर 5 सेंटीमीटर। दो, कोण D बराबर 60 डिग्री, कोण F बराबर 80 डिग्री, DF बराबर 6 सेंटीमीटर। कोण Q बराबर 60 डिग्री, कोण R बराबर 80 डिग्री, QP बराबर 6 सेंटीमीटर। तीन, कोण E बराबर 80 डिग्री, कोण F बराबर 30 डिग्री, EF बराबर 5 सेंटीमीटर। कोण P बराबर 80 डिग्री, PQ बराबर 5 सेंटीमीटर, कोण R बराबर 30 डिग्री। पाँच, आकृति सात दशमलव दो आठ में किरण AZ कोण DAB तथा कोण DCB को समद्विभाजित करती है। एक, त्रिभुजों BAC और DAC में बराबर भागों के तीन युग्म बताइए। दो, क्या Tribhuj BAC और Tribhuj DAC सर्वांग सम हैं? कारण दीजिए। तीन, क्या AB बराबर AD है? अपने उत्तर का उचित कारण दीजिए। चार, क्या CD बराबर CB है? कारण दीजिए। आकृति सात दशमलव दो आठ। यहाँ दो Tribhuj दिए गए हैं, Tribhuj ADC और Tribhuj ABC, जो कि Rekhakhand AZ पर स्थित हैं। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर गौरव मारवा, तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति CIET NCERT नई दिल्ली, भारत।